कुछ दिनों पहले जब लालू यादव के बड़े बेटे Tejpratap यादव की शादी हुई थी तो लगा था कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। लालू परिवार में खुशियों की बौछार होने लगी थी, मगर छः महीने भी ये शादी नहीं चली और किसी की नज़र लग गई और Tejpratap यादव ने शादी के छः महीने बाद ही तलाक की अर्जी दायर कर दी। इस तलाक की अर्जी के बाद बस दो लोगों का विभाजन नहीं होना था, दो परिवारों का विभाजन होना था, दो राजनीतिक रसूख वाले परिवारों को अलग होना था। ये बहुत मुश्किल था। परिवार ने Tejpratap की इस मंशा को सिरे से खारिज कर दिया, मगर Tejpratap को सभी जानते हैं, अगर वो किसी चीज़ पे मन बना लेते हैं तो करके ही रहेंगे। Tejpratap ने परिवार से अलग हटकर वैराग्य को अपना लिया। इतना ही नहीं, माँ बाप और भाई से भी दूरी बना ली। पत्नी के कारण घर भी जाना छोड़ दिया। इसके बाद प्रेशर में परिवार ने, लालू परिवार ने Tejpratap की बात को मान लिया। Tejpratap यादव के तलाक की बात पूरे मीडिया घरानों में सुर्खियों में चली। Tejpratap और Aishwarya की शादी की जिस तरह से मीडिया में चर्चा हुई थी, उससे कहीं ज़्यादा उनके तलाक की चर्चाएं मीडिया की सुर्खियों में रहीं। अब Tejpratap यादव अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं। उन्होंने साफ तौर पे कह दिया है कि तेज Aishwarya के साथ उनका मेल नहीं खाता है। दोनों के स्वभाव अलग हैं, दोनों के विचारें अलग हैं और इसकी वजह से दोनों में कभी सामंजस्य नहीं बैठ सकता है। ऐसे में दाम्पत्य जीवन को आगे बढ़ाना कष्टकारी होगा। इसी मुद्दे पर Tejpratap यादव ने कई बार सार्वजनिक मंच से भी कहा है कि उन्हें उनके साथ नहीं रहना है, उन्हें तेज Aishwarya के साथ आगे जीवन में नहीं रहना है। इस मुद्दे पर एक बार सुनवाई हो चुकी है। Tejpratap यादव अपना पक्ष रख चुके हैं। आज Aishwarya राय को अपना पक्ष रखने के लिए कोर्ट में हाजिर होना है। एक बड़ा दिन है। Aishwarya के बारे में कहा जाए तो Aishwarya अभी भी इस रिश्ते में आगे बढ़ना चाहती हैं। वो चाहती हैं कि सब कुछ सुलह हो जाए, मगर लालू परिवार ने भी अब Aishwarya का साथ छोड़ दिया है। कहा जाए तो माँ राबड़ी ने भी अब Aishwarya का साथ पूरी तरह से छोड़ दिया है। उन्होंने भी अपने बेटे को चुना है। Tejpratap ने साफ तौर पे ये बातें कही हैं कि उन्हें अब Aishwarya के साथ आगे नहीं रहना है। इस बात पर बहुत दिनों तक जिरह रही। इस बात पर लालू प्रसाद यादव ने भी Tejpratap को बहुत मनाने की प्रयास किया। माँ ने भी लगातार मनाने का प्रयास किया, भाई ने दूरी तक बना ली, मगर अब इन दोनों परिवार के बीच पूरी तरह से विभाजन हो चुका है। ऐसे में सुलह की सारी संभावनाएं खत्म हो जाती हैं, मगर कोर्ट की जो व्यवहारिक प्रक्रिया है वो चलेगी और आज इस केस में, इस अर्जी में एक बड़ा फैसला हो सकता है। आज Aishwarya अपना पक्ष रखेंगी, मगर एक दुविधा है, एक व्यवधान है इस प्रक्रिया में। इस अर्जी को जो जज देख रहे थे यूएस द्विवेदी, उनका तबादला हो गया है। ऐसे में सुनवाई आज होगी कि नहीं होगी, इस पर भी बहुत बड़ा संशय है। news bihar पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। अब बने रहिए news bihar पर।
हमारे Facebook पेज को लाइक करें, Twitter पर फॉलो करें news bihar लाइव और साथ ही साथ हमारे Youtube चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।